कोल इंडिया लिमिटेड में अप्रेंटिसशिप करने वालों की बल्ले बल्ले। जी हाँ दोस्तों, बढ़ गई है सैलरी कोल इंडिया में अप्रेंटिसशिप वालों की। तो आज के वीडियो में कंप्लीट जानकारी देंगे कि आप लोगों को अब अप्रेंटिसशिप करने पर कितना रुपए महीने का सैलरी मिलेगा। इसके अलावा आपको जानकारी देंगे कि कौन-कौन लोग इन चीज़ों के लिए एलिजिबल होंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए बड़ी इन्फॉर्मेशन कि दोस्तों, अगर आप लोग एनटीपीसी के लिए तैयारी कर रहे हैं माइनिंग एग्जाम्स की, जैसे ओवरमैन, माइनिंग सरदार या फिर जो है अपना वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर की, तो आप लोग कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं। एक तारीख से बैच स्टार्ट हो रहा है। इसके अलावा हमारे पास mining Sardar, overman, mate, blaster, foreman के नोट्स भी अवेलेबल हैं, तो कांटेक्ट ज़रूर कीजिए, नंबर आपके सामने स्क्रीन पर है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, कोल इंडिया लिमिटेड ने इंटर्नशिप का मानदेय बढ़ाया। कोल इंडिया लिमिटेड में हम जानते हैं कि अलग-अलग प्रकार की जॉब आती है, जैसे कि Mining Engineering वालों के लिए माइनिंग सरदार, ओवरमैन की वैकेंसी, इसके अलावा सर्वेयर की वैकेंसी, इसके अलावा जो है coal India limited directly MT को लेता है, यानी कि मैनेजमेंट ट्रेनिंग को, जिसमें आपको डायरेक्टली असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट मिलती है। तो हर किसी के लिए कोल इंडिया लिमिटेड जो है वो ज़रूरी हो जाता है। तो कोल इंडिया लिमिटेड एक सरकारी कंपनी है और कोल इंडिया लिमिटेड जो है भारत की एक बड़ी कंपनी है, जो कि एक पीएसयू है, यानी कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, या ये कह सकते हैं कि ये सरकारी कंपनियों में भी एक बड़ी कंपनी है। इसके अंतर्गत आठ कंपनियां जो है वो चलती है डायरेक्टली तौर पर, और जो है चार पांच कंपनी ऐसी है जो चल रही है। इसके अलावा विदेशों में भी जो है कोल इंडिया लिमिटेड की सब्सिडरी है। तो यहाँ पर जो है हजारों लोग हर साल ट्रेनिंग करते हैं। तो अभी जो खबर आई कि कोल इंडिया लिमिटेड ने चार्टर्ड अकाउंटेंट यानी कि सीए और अपना कंपनी सेक्रेटरी में पास करने वाले युवा, जो युवा लोग हैं, उनको एक साल की अप्रेंटिसशिप के लिए उनकी जो सैलरी है उसको इंक्रीज कर दिया है। तो आइए जानते हैं, देखते हैं कितना है। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि कोल इंडिया लिमिटेड ने चार्टर्ड अकाउंटेंट एवं कंपनी सेक्रेटरी में पहले वर्ष पास करने वालों के लिए इंटर्नशिप नियम में बदलाव किया। अब इनका जो मानदेय है यानी कि महीने की सैलरी है वो हो गई है बाईस हजार रुपये महीना। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खुशखबरी है कि अब जो है इंटर्नशिप पर बाईस हजार रुपये मिलेंगे और इसके अलावा इंटर्नशिप का जो समय होगा वो पूरे पंद्रह महीनों का होगा। जी हाँ दोस्तों, एक साल तीन महीनों का इंटर्नशिप होगा। और आपको बता दें कि कोल इंडिया और अलग-अलग जो अनुषंगी कंपनियां हैं जैसे कि बी हो गया, सीसीएल हो गया, एनसीएल हो गया, डब्ल्यूसीएल हो गया, एसईसीएल हो गया, यहाँ पर इंटर्नशिप के लिए जो है लगभग 126 लोगों को मौका मिलेगा। तो दोस्तों ये रही कंप्लीट जानकारी, किन लोगों का बढ़ा है मानदेय और कब से मिलेगा, ये रही पूरी जानकारी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें।